इस्राइल हमास युद्ध में केवल दो देश ही शामिल नहीं है बलकि इसमें कई देश और ग्रुप शामिल हो गए हैं कोई इस्राइल के पाले में खड़ा है तो कोई हमास का हिमायती है अब इस युद्ध में रूस का वैगनर ग्रुप भी शामिल होने जा रहा है पहले आपको बता दे कि वैगनर ग्रुप है क्या ये एक प्राइवेट आर्मी है जो रूस की तरफ से लड़ रही है इसके लड़ा के बहुत खुंखार और वेल ट्रेंड होते हैं रूस यूकरेन युद में इनकी भूमी का बहुत खास रही इनकी मदद से रूस को कई जगो पर युकरेन को मात देने में जल्द काम्याबी मिली थी इस्राइल हमास युद में इरान और रूस हमास के साथ खड़े हैं रूस के वही खुंखार लड़ा के यानि वैगनर आर्मी अब हिजबुल्ला की ताकत बढ़ाने जा रही है इरान समर्थित हिजबुल्ला पहले से हमास के साथ इसराइल से टक्कर ले रहा है इसराइल के पाले में खड़े अमेरिका के खुफिया विभाग ने दावा किया है कि रूसी वैगनर गुप लिबनानी मिलीशिया हिजबुल्ला को अपना एर डिफेंस सिस्टम देने की योजना बना रहा है यह एर डिफेंस सिस् वले मिसाइल और विमान भेदी हत्यार पड़ा ली है इस मिसाइल सिस्टम को एक्टिवेट किया जाए तो यह इसराइली F-16 और F-35 फाइटर जेट्स को मार कर गिरा सकता है इस हत्यार का सफलता पूर्वक इस्तिमाल रूस यूक्रेन युद्ध में भी किया जा चुका है के बीच चर्चा की निग्रानी कर रहे हैं अमेर्की अधिकारियों के मताबिक S-22 को अभी तक वैगनर सिना ने लेवनान को दिया नहीं है लेकिन रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया है कि हिजवुल्ला और वैगनर के कुछ लोग अभी सीरिया में मौजूद है ऐस जैसे जैसे इसराइल हमास युद बढ़ रहा है लिबनानी सीमा पर इसराइल और हिजवुल्ला के बीच जड़ब भी बढ़ गई है अमेर्की खूफिया विभाद के इस दावे के बाद इस बात की आश्रंका जताई जा रही है कि गाजा में इसराइल के हवाई हमलों के ख